वेल्कम टू एक्स पिएच वाई एजुकेशन मैं मुहम्मद जफर हमारे एजुकेशनल क्लास्रूम पार्टनर है आचार इंस्ट्यूट पनकी कानपूर यदि आफ आफ ऑनलाइन या आफ लाइन क्लास लेना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं आचा करते हैं तरंग यानि की वेव तरंग एक प्रकार की उर्जा होती है जो किसी माध्यम में डिस्टर्बेंस या विच्छोप के कारण उत्पन होती है अब किसी तरंग में अगर सम्वेग होगा तो उसमें उर्जा भी होती है या उर्जा है तो सम्वेग भी होगा तो फाइन गकल वय्व यानिकी यांतरिक तरंगे दूसरा है इलेक्ट्रो मेंगनेटिक वेडर बननीकी विद्दूच्यु Ilkub की तरंगे तीसरा है आपका मैंतर वेव यानिकी दरवी तरंगे में अधिकर करने सब के लिए माद्यम की हो सकता होती है बिना माद्यम के यांतिक तरंग उद्पन नहीं हो सकती है यांतिक तरंगों को फरदर दो भागों में बाटा गया है पहला है आपका अनुप्रस्थ तरंग यानि कि Transverse ट्रांसफर्स वेब में क्या होता है माध्यन के कण तरंग के चलने की दिशा के लंबोच चलते हैं यानि कि अगर तरंग इस दिशा में चल लई है तो उसके कण लंबवत इस दिशा में आपके चल लएंगे इसके लिए यहाँ पर एक एक एक्जामपल बनाया है एक तनी हुई डोरी थी हमारे पास जिसको हमने उर्द्वादर इस दिशा में कंपन कराया है तो वहाँ पर जो तरंग उत्पन हो रहे हैं वह अनप्रस तरंग होगी क्योंकि वह इस दिशा में चल लई है तरंग और उसक अगला पॉइंट है आपका इसमें स्रंग और गर्थ बनते हैं स्रंग का मतलब होता है जहां पर विस्थापन अधिक्तम होता है गर्थ का मतलब होता है जहां पर विस्थापन नियूनतम होता है दो क्रमागा स्रंगों और गर्थों के बीच की जो दूरी होती है वह लेमड से गर्त या गर्त से स्रंग के बीच की जो दूरी होगी वह आपकी lambda by 2 होगी अगला point है अनप्रस तरंगों में ध्रुण की घटना होती है याद रखेगा अनप्रस तरंगों में polarization होता है अगला point है अनप्रस तरंगे ठोस तथा द्रौ के प्रेश्ट पर उत्पन होती है जहां समय पता चल ला है कि अनप्रस तरंग सदेव उसी माध्य में उत्पन होती है जहां पर तरीके से आप याद रखेगा कि प्रकास तरंग वो वो अन्परस तरंग होती है इसमें माध्यम के प्रतेक बिंदू करता नियत रहता है अनपरस तरंग के माध्यम के प्रतेक बिंदू पर संब्हीज अगला आपका जो टाइप था वह है यहांतरिक तरंग का अनुधैर तरंग एंगलिस में बोलते हैं लॉटगनी-ट्व वेव यह क्या होता है अनुप्रस्त Geniac उल्टा होता है इसमें लोट दिशा मेरे करूर अगर इस दिशा मेरे माडीयम कर दिशा रही होगी अगला पॉइंट आपका हो जाएं पास-पास होने पर वहां पर क्या होता है गंए तो बढ़ जाता है गंए तो ती होटती है वह आपकी लेम्डा यानि की तरंग धैर के बराबर होती है तो दो क्रमागत संपीडन के बीच की दूरी लेम्डा होती है और एक क्रमागत संपीडन से विर्लन के बीच की जो दूरी होती है वह आपकी लेम्डा वाई टू होती है अगला पॉइंट आपका अनुधैर तरंगों में धुरुवण नहीं होता है अगला पॉइंट है अनुधैर तरंगे ठोस द्रो तथा गैस तीनों में ही उत्पन होती है अगला पॉइंट है द्वनी तरंगे जो है वो अनुधैर तरंग का उधारण है द्वनी तरंगे कैसी होती है अनुधैर तरंग होती है तो कैसे याद रखेंगे इसमें धा आ रहा है और अनुधैर में देखिए धा आ रहा है तो आप इस तरीके से याद रख सकते हैं ध्वन है इसलिए वह अनुधारद है तो दूसरा अभी आपको हमने थोड़ दर पहले बताए clue इसमें संपीडन और विर्लन बनते है यानि कि जहां संपीटन बनते हैं वहाँ पर ताप अधिक होता है और जहां विर्लन बनते हैं वहाँ ताप कम होता है तो आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अनुधैर तरंगों में प्रमाध्यम के प्रतेग बिंदू पर ताप नियत नहीं रहता है इसलिए इसे रुद्धोस भी हम लोग कहते हैं अगला point आपका है गैसों में अनुधैर तरंग या ध्वनी तरंग की चाल को प्रभावित करने वाले कारक यानि कि वो क्या-क्या factor या कारक हो सकते हैं जो गैसों में ध्वनी तरंग की चाल को पढ़ जाती है तथा ताप घटने पर ध्वनी तरंग की चाल घट जाती है दूसरा दाब का प्रभाव दाब का कोई भी प्रभाव नहीं पढ़ता है किसी गैसी माध्यम में अनुदैर तरंग यानि ध्वनी तरंग की चाल पर दाब का कोई भी प्रभाव नहीं पढ़ता है तीसरा है आपका घनत का प्रवाव, चाल घनत के वर्गमूल के विद्पुर्मान पाती होती है, यानि कि अगर घनत तो बढ़ेगा तो चाल उसकी घटेगी, और अगर घनत तो घटेगा तो उसकी चाल बढ़ेगी, अगला कारक हो सकता आपका आदरता का प्रभाव यायनिकि humidity नमी का प्रभाव या दख्येगा आदरता बढ़ने पर ध्वनी की चाल बढ़ जाती है तथा आदरता घटने पर ध्वनी की चाल घट जाती है यही कारण है कि बरसात के दिनों में मेढक की आवाज दूर तक सुनाई देती है क्योंकि बरसात के दिनों में आदरता आपकी बढ़ जाती है आदरता बढ़ने से घनत तो घट जाता है और घनत तो घटने से ध्वनी की चाल जो है वो आपकी बढ़ जाती है तो यही वो कारण है, अगला आपका कारक हो सकता है वायू या माध्यम की गती का प्रभाव, यानि कि जिस दिसा में ध्वनी चल लई हो, अगर उसी दिसा में माध्यम भी चलने लगे, हवा भी चलने लगे, तो ध्वनी की चाल जो होगी वो बढ़ जाएगी, और कितनी हो जा प्रभाव, याद रखेगा ध्वनी की चाल पर आवरत्ती का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, यहाँ पर नोट करके हमने कुछ पॉइंट लिखा है, बहुत खास इसा बाते हैं, ध्वनी की चाल केवल और केवल किस पर निर्भर करती है माध्यम पर, माध्यम पर ही न जिसा में चल लए है, इन सब बातों पर ही निर्भर करती है ध्वनी की चाल, अगला पॉइंट आपका ध्वनी की चाल सबसे अधिक जो है वो इस्टील में होती है, एन्टीपी यानि की 20 डिग्री लगबख सेल्सियस पर, वायू में ध्वनी की चाल जो होती है, वो आपकी अगला पॉइंट है आपका प्रगाती तरंगे यानि की सौक वेप साउक वेप क्या होती है यदि कोई भी वस्तू जो है वह सूपर सौणिक स्पीड से चले, सूपर सौणिक पीड का मतलब है उसकी चाल एक मैक से अधिक हो मैक क्या है वो चाल का मातरक है और एक मैक जो है वो आपका 340 मीटर प्रती सेकंड के बराबर होता है तो यहाँ पर हमने प्रगाती तरंग पढ़ना है तो हमने क्या बताया आपको कि कोई भी वस्तु जो है वो सूपर सौनिक स्पीर से चले यानि कि उसकी चाल एक मैक से अधिक हो तो वो अपने पीछे एक संक्वाकार छेतर छोड़ता जाता है आप छेतर में देख सकते हैं इसी छेत को में छोड़ता जो जाता है इसी तरंग को हम लोग बोलते हैं प्रगाती तरंग और इसकी उर्जा इतनी अधिक होती है कि अगर ये किसी इमारत से टकरा जाए तो उसे नुकसान पहुचा सकती है इसी कारण आपने देखा होगा जो fighter plane है वो नीचे नहीं उड़ा जाते हैं वह काफी उपर उचाई पर उड़ाया जाते हैं तो याद रखेगा ऐसे कोशन हुआ है ऐसा कोशन मैक किसका मात्रक है तो मैक जो है वह चाल का मात्रक है जिसकी वैलू होती है तीनसों चालिस मेटर प्रेती सेकेंड दूसरा सो फूपर्सॉनिक वेब जो उता है क्या होती है सूपर स्वानिक वेव की फ्रिक्वेंसी जो होती हो बीस किलो हड्स से अधिक होती है अगला आपका जो टाइप था वो है विद्धु चुमकी तरंग यानि की अभी विद्धु चुमकी तरंगे जो होती है वो अनुपरस्त तरंग होती है इसका यहां पर हमने एक्जामपल लिख रखा है ऐसा कोश्चन रहता एक्जामपल दी जाता है पूछा जाता है निम्न में से कौन सा जो है आपका विद्धु चुमकी तरंग है तो याद आपकी विद्धु चुमकी तरंगे हैं विद्धु चुमकी तरंगे कोई हैं कि नहीं है या आप कैसे पता लगा सकते हैं इसके लिए मैक्सवेल जो की एक बिटिस साइंटिस से उन्होंने 1865 में कुछ एक्वेशन दी थी जिसकी साहिता से उन्होंने कुछ रिजल निकाला था कि आप उन रिजल की साहिता से पता सकते हैं कि विद्धु चुमकी तरंगों के गुण क्या क्या हो सकते हैं तो कोई भी तरंग विद्धु चुमकी तरंग है या नहीं है यह पता लगाने के लिए आपको इन बातों पर ध्यान देना पड़ेगा जो आपकी विद्धु के हो सकता नहीं होती है जैसे कि आपको नाम में दिख रहा है विद्द और चुमकी यानि कि इस तरंग में दो वेक्टर होते हैं पहला होता वैद्द वेक्टर और दूसरा होता चुमकी वेक्टर खास बात होती है वैद्द वेक्टर और चुमकी वेक्टर दोनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं तो यहां पर अगर आप से पूछा जाएगा कि विद्धु चुमकी तरंग में वैदुद और चुमकी छेतर के बीच का कलांतर कितना होता है तो लंबवत होते हैं तो इसका मतला उसके बीच का जो कलांतर है वो पाई वाई टू रेडियन होगा अब दोन अगला पॉइंट है आपका वेक्टर इक हम लोग लाइट वेक्टर यानि कि प्रकासिक वेक्टर बोलते हैं इसका कारण यह है कि कोई भी प्रकास जो हमारी आखे देख सकती है वो उसके वैदुद वेक्टर के कारण ही देख सकती है क्योंकि वैदुद वेक्टर हमारी नर यानि कि दिरवे तरंगे आपको पता हैं कि light में dual nature होता है ऐसा डी ब्रागली ने बताये था पहला दूसरा आपका पार्टीकल नेचर होता है कि तो जब किसी तरंग में पार्टीकल ने ब्रागली सथा यानि कि कॉइंकि क्त Iz가지 बात करेंगे हैं वह उर्जा लेने के बाद क्या होता है वह उच्छी उर्जा इस्तर में लेक्ट्रान चला जाता है वहाँ पर वह बना नहीं रहता है दसकी घात पर्मुला होता है वह होता है लेम्डा एक्वल टू एच अपॉन पी एच जो है वह प्लांक नेतांक है जिसकी वैलू होती है 6.6 इंटू 10 की पावर माइनस 34 जूल सेकेंड और पी जो है उसका सम्वेग है थैंक यू